तो नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चेनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आगर आपके पास Android Mobile है और आप अपने Play Store में जाकर किसी भी एप्लिकेशन को जिस पर अपडेट आया हुआ है उसको अपडेट करने का ट्राइ करते हैं या फिर किसी भी एप्लिकेशन को एकसेस करने का ट्राइ करते हैं अपने Play Store में जाकर आपके सामने यह दिखाता होगा Looks like another app is blocking access to Google Play Turn off any app that might be drawing over the screen and try again अगर आपके सामने कुछ इस तरह से प्रोबलम आ रही है आपके Play Store में तो कैसे उसको ठीक करना है आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ तो इस वीडियो में आज तक बने रहेगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे को यह प्रोबलम आ रही थी मैंने कैसे ठीक किया है आपको डिटेल में बताऊंगा तो इस वीडियो में यह एंट तक बने रहेगा तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है अपने मोबायल की सर्टिंग में आ जाना है तन उसके बाद स्क्रोल करना है नीचे की तरफ और एपस पर क्लिक कर लेना है तन उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बार मिलेगा इस सर्च बार में आपको Google Play Store सर्च करना है यहाँ पर देख सकते हैं Google Play Store आ चुका है इसको open करना है open करने के बाद guys यहाँ पर आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगा uninstall updates नीचे आप देख सकते हैं बीच में यहाँ पर आपको click करना और सभी आप जो uninstall updates उनको कर लेना है okay ठीक है यहाँ पर okay करने के बाद जो है back आना है आपको याद रखिए आपको okay करना है यहाँ पर okay करने के बाद back आ जाना है so guys back आने के बाद अब आपको करना क्या है अपना main setting में आ जाना है main setting में आने के बाद search bar में आपको लिखना है display over other app display over other app लिखना है और इसको ok कर देना है यहाँ पर यह setting आएगी special app access वाली जो वहाँ पर दिखा रहा था आपको same यहाँ पर आएगी तो आपको लिखना है यहाँ पर देख सकते हैं नीचे कि तरफ display over other apps यहाँ पर इस setting को open कर लेना है आप यहाँ पर करना है गाईस अब यहाँ पर बहुत सारी applications आ चुकी है आप सभी को आपको open करके देखना है किस को आपको किस application को आपने जो है display over other apps पर यहाँ पर enable किया हुआ है यहाँ पर नहीं है यह तो शोड़ दीजिए यहाँ पर सभी को बारी बारी से check कर लीजिएगा इस पर भी देख लीजिए इसको किया हुआ है तो इसको बंद कर जीजिए जिस भी application को आपने किया होगा उनको बंद कर यहाँ से जिस भी application को आपने किया है यहाँ पर इसको भी बंद कर दीजिए जितनी भी applications आप सभी को बंद करेंगे यहाँ पर और जैसे यहाँ से बंद कर देंगे guys तो आपकी problem जो है solve हो जाएगी याद रखिए जितनी भी applications है सभी का जो access है आपको यहाँ से बंद करना होगा और खासकर आपकी video recording की applications होती है उनको भी आपको यहाँ पर बंद करना होगा जो screen recorders वगेरा होते हैं उनको और यहाँ पर third party applications जो होती है जिनको आप play store से download नहीं करते जैसा कि यह what's bubble है इसको भी यहाँ पर बंद कर दीजी access को आप अपर इन सभी applications के access को आप बंद करेंगे तो आपकी problem solve हो जाएगी आप easily play store को access कर पाएंगे और अपनी applications को access कर पाएंगे और updates भी कर पाएंगे आपको आज के वीडियो में यही बताना था ओप आपको यह वीडियो पसंद आई वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को subscribe कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में टिल दर भूबाए take care love you all